गुड मॉर्निंग अब्रिवन कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने घरों में स्वस्त होंगे तो जो लोग भी मेरा वीडियो फर्स टाइम देख रहे हैं वो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें और सेयर कर दें हैं तो यह वीडियो सुभा सुभा का है करीछ 5 बजे का है देखे लग लग नहीं रहा है कि सुबा 5 बज रहे हैं इतना लाइट हो चुका है कि यूप यदा गर्मी है इसके वज़ेद से जल्दी लाइट हो जाता है आपा तयार कर दो था पिटा सो यह गर मान्नींग है से होते हैं, बाई हाई, हाई करिए लुड मान सुब्भा सुब्भा साड़े पांच बुजे को वक्त है ये तो बच्चे चले गए स्कूल, हस्बंड चले गए ऑफिस उसके बाद मैं नहाद हुआ कर आई थी नास्ता लेने के लिए लेकिन मेरा मन नहीं किया रोटी खाने का तो मैं फिर बोली कि चलो सत्तु घोल कर नहीं पी लेते हैं तो जैसे ही मैं पी ही रही थी उसी वक्त आगे गैस वाले भाईया और वो फोन कर रहे थे और शाइद दूसरे रूम में तक्या के नीचे मेरा फोन रखा हुआ था तो फोन मुझे सुनाई नहीं दिया तो वहीं बोल रहे थे तो खेर चलिए तो सब कुछ करने के बाद अब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या बनाओं क्या बनाओं और हम लोग का रोज का यही प्रॉब्लम ही होता है कि हम क्या बनाएं पर्ड डे कर यही होता है आज क्या बनाएं आज क्या क्या बनाएं सुभा सोकर उत्ते के साथ नास्ते में क्या बनाना है लंच में क्या बनाना है डीनेर में क्या बनाना है यही हम लोग सोचते रहते हैं तो आज कुछ मन नहीं कर रहा था दाल चावल सबज लोगशी के कोफते बनाने के लिए पहले में से अच्छे से छील कर धोली ऊंच ऑर उस Judah abundant करेकिछ करने के बाद जितना भी उसमें पानी रहता है उसे एक कल लेती हूं। जितना भी मेरे मतागत रहता सब लगाकर हाथों से निचोड़ कर अब है उसमें मसाले डालने की बारी तो मसालों में मैं डालती हूं प्याज, हैरी मिर्च, सूखी लाल मिर्च, फिर हल्दी और नमक रोत यसाब डाल देती ह endeavor मेरे पास जीरा भूनी हुई रख्यी थी तो cities अच्छा आता है और साथ 셋 ही मैं कि अब यह मिल चुका है तो इसके बाद फिर इसे फ्राइ करना है तो फ्राइ करने के लिए काफी तेल घर्म होना चाहिए तो मेरा तेल देखिए काफी गर्म हो गया है कि उधकि गर्म is an in मेडियम आज मैं कर दूंगी कि वह पक भी जाता है अंदर से अच्छे तरीके से पक भी जाएगा तो इसलिए पहले मैं हाई फ्रेम पे इसे पका लेती हूं उसके बाद फिर मेडियम कर लेती हूं तो यहां पर देखिए मेरा कोफता बन गया है अच्छे खासे पक गया है अं मैं अपने लिए ही डालती हूं कि मुझे आलू बहुत पसंद है तो मैं इसमें दो आलू भी डाल दूंगी और यह जब अच्छे से फ्राय हो जाए तो इसके बाद फिर मैं इसे भी निकाल लूँगी तो देखिए मेरी आलू अच्छे से फ्राय हो गई है एक आधा सीज भी गई है मतब आधा से ज्यादा पक भी गई है तो अब इसी तेल में मैं छोका भी लगा दूंगी तो इसके लिए पहले मैं जीरा डाल देती हूं टेज पत्ता डालती हूं छोटा सा एक था मेरे पास तो उसी को मैं डालती हूं साथी मैंने चौपर में चौप कर लिया था प्याज को तीन प्यास थी मेडियम साइज की तो उसे भी मैं चौप कर ली हूं आर यह जब भून जाए अच्छे से तो इसमें फिर मैं टमाटर भी डाल दूंगी काशा Twin को डालने के बाद थोड़ा सा भूल लेती हूं उसके बाद फिर अद्रक लासन का पेस्ट भी मैं पिस करक्या लिए उसे वी एक बार दो बार चलाने के बाद पिर सुखे मसाले भी मैं डाल लेती हूं तो सुखे मसाले में जीरा गुल की धनिया मेडँ यहां पर मेरी सब्जी बनकर तयार हो गई है काफी अच्छी लग रही है इतनी अच्छी खाने में लग रही थी और मैं थोड़ा ग्रेवी वाला ही बनाई हूं क्योंकि मैं दाल नहीं बनाई थी तो यहां पर देखिए मैं हम लोग का खाना लग गया है आई आप भी हमारे सा खालीजे तो यह क्लिप साम का है जब हम लोग गय थे मिष्टी का हैर कट करवाने के लिए और देखिए कितनी ज्यादा खुस हो रही है पर हो रहे है मिष्टी की कटिंग और मिष्टी डर रही है पहली बाजानते है आए पर लॉस्टी मेरे कटनों है ना बचपन से ना हामी इसका कट करते ते हमाशा है है न मिष्टी ममाँ संख अग से मिटेग कर्टि यह काम चला है हाना मिठी है तब मिश्टी कैसे लग रहा है अच्छा लग रहा है तो बच्चे साथ में जाया है और कुछ लेना ऐसा तो हो ही नहीं सकता है तुर अपने पापा के साथ दुकान में खड़ी है कुछ खरीद रही है और सोनू घर में ही था तो उसके लिए भी तो कुछ जरूर चाहिए होग तो मेरे हजबन आप लोक pong खिला रहे हैं आप लोग भी खाली जी अऔर हम लोगम खाँ ही रहे थे बस उसी वाक्त मेरे फ्रेंड लोग बच्पन की फ्रेंड लोग आ गई तो और खी थे Leading अन्में से यह लोग दोनों आ है certified दिखा के दो सब्सक्राइब अजल्दी जल्दी कर दो कच्छा में पापा को दिखाना है कर दो कर दो कर दो स्विंगों में तो नहां रहे थे क्या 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 दिखिये यह लोग है मेरी बचपन की अज़िये लेना बचपन की फ्रेंड तो का हुआ फ्रेंड लोगों जम हाई लेते हुए ही लेना चाहिए मारेंगा मस सब सोच में पड़ गई है रद्वा क्या कर देए ऐसा कुछ भी नहीं है रद्वा क्या कर देए हमारी तमन्ना पूरी हुए प्रेंग एक साथ साथी के 15 साल बाद हम लग मिले है आज मिले है 15 साल बाद इन लोगों से मिलकर मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा बहुत थी अच्छा लगा तो अब यह लोग जा रही है कि रात हो चीकिती राज का ब्लॉक बस यहीं तक था अगर आप लोग को पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे आज के लिए इतना ही बस बाई गुड नाइट